आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन महत्वका है क्योंकि ये सेशन में आपको थोड़े वीडियो दिखाऊंगी लाइव वीडियो से बच्चों के लाचिंग के वीडियो से इसमें मैं सिखाऊंगी कि क्या सही है क्या गलत है और गलत है तो क्या गलत है और आपको कैसे उसको सुधार ना है ठीक है तो ये बहुत ही महत्वका का सेशन है आपको दो तिन बार देखना है ये सारे वीडियो तो आपको फिल्ड में बहुत मतलब काम में आएंगे जभी आप बच्चे जबी मादूत लारी ऑर अगर दिएक्षिन कर रहे हैं तो वो टीम पर आपको यह वीडियो याद आएंगे आपको बता चलएगा कि यह सही लाचंग है की नहीं लाचंग है ठीक है तो यह आपको प्लीज जरा फोकस से आप देखना ये तो यह जो पहला बना वीडियो है मैं उसमें ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि अगर बच्चा सिर्फ निपल पर लाच कर रहा है सिर्फ निपल पर ठीक है तो डिपल पर कितना दूद आएगा अगर सिर्फ निपल दबाएगा और बच्चे अ अगर बच्चा सिर्फ निपल पर लाच कर रहा है और बच्चे ने जब भी अरिला दबाया तो इतना दूद आ रहा है तो ये आपको ज़रा धिहान में रखना है कि बच्चे को अरिला पर लाना है फिर से मैं आपको एक बार दिखाती हूँ, क्योंकि ये बहुत महुत पुरुनक है, बिल्कुल दूद आई नहीं रहा है, इसलिए हमारे बच्चों के बजन से 300-400-500 ग्राम बढ़ रहा है, अगर बच्चे को इसी तरह अपलाए है, जैसे उसका नीचे का काला भाग मा का पू है, वो नहीं दिख रहा है, तो आप डेफिनिटल देखना कि बच्चा इतना बढ़ता है, ये ये सही टेकनीक से अगर बच्चा लाच होआ तो, तो ये आपको धियान में रखना है, ये एक दूसरा है, ये देखिए बच्चा, अफ्कोर्स डॉक्टर है, वो मदर को हेल्प करिये, देखिए लेकिन, ये देखिए निपल है कैसी है, रिट्रेक्टाइल है, मतलब निपल अंदर की तरफ है, निपल बाहर नहीं है, अब कहीं बहुत टाम ऐसा होता है, कि अगर निपल अंदर की तरफ होती है, तो बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, नर्सी से बोलते हैं, स बच्चा है वो निपल पे लाच नहीं कर रहा है, लाच कहां पे कर रहा है, बच्चा जो एरिला पे है, बच्चा गर ऐसे आ रहा है, तो वो एरिला पे लाच कर रहा है, तो अगर अगर अपने सही तरह से उसको पकड़ा, तो वो पूरा ये जो पूरा जो एरिला है, वो पू अगर आप निपल लाच करवाना चाहते हो तो निपल की जरूरत होगी, लेकिन आपको निपल लाच नहीं करवाना है, आपको अरेलला लाच करवाना है, दूसरा एक ध्यान में रहे आपको देखना है, कि देखिए यह जो डॉक्टर है, जहां पे बच्चे के ऊपर के होट है वहाँ पे उसकी एक उंगली है, यहां पे उसके नीचे के होट है वहाँ पे दूसरी उंगली है, तो यह जो डॉक्टर है उपर से पकड़ रही है, ठीक है, लेकिन जब अब मा ला रही है, प्रॉब्लम एक है यहां पे, कि बच्चा क्रेडल होल में आरहा है, देखिए मां को उपर से पकड़ना बहुत डिफिकल्ट होगा तो आपको मा को बताना है कि उसको क्रॉस के लोड में लाइए ठीक है उसके दूसरा हाथ है वो सिर के पीछे होना चाहिए और यह वाला हाथ है वो नीचे से पकड़ के ऐसे यू शेप में जैसे यह उपर से यू शेप दिखाने वाली हो आप देखिए कैसे हो बच्चा दूद बीरा है ठीक है देखिए जब तक बच्चा बड़ा मूनी खोलता है जैसे बच्चे ने बड़ा मू किया वैसे ही तुरंती डॉक्टर ने बच्चे को लाच किया ठीक है और देखिए इतना नज़िक है कि बच्चे के होट बिलकुल नहीं दिख रहें तो वैसा होना चाहिए और बच्चा इतना अंदर की चावाए कि चाती भी अंदर की तरफ थोड़ी खुपी हुई है तो यह लाच इतना ब्यूटिफुल लाच है और बिलकुल उसकी जो गाल है उसमें बि आपको मा को सिंकरा कि मा घुट कैसे ऐसे लाच करें ठीक है तो मा को बताना है कि दूसरे हाथ से बच्चे को पकड़ना है ठीक है और ये हाथ से वो तंको पकड़ सकती है ठीक है अबी ये है देखिए ये क्या है इसमें problem ये है कि उसकी पूरा शरीर है वो बाहर की तरफ घुमा हुआ है तो उसका जो चाती है वो बिलकुल मा की चाती की तरफ होना चाहिए ये उसका जो सिर है वो ऐसे मुड़ा हुआ है तो ये जो है ये गलत है ठीक है दूसरा उसका जो बच्चे का कान है कान के नीचे बिलकुल उसके जो शोल्डर जॉइंट है ये जो शोल्डर जॉइंट खंदे है वो बिलकुल कान के नीचे आने चाहिए ठीक है यहां पर क्या हुन अगरा है कि उसके खंदे पीचे की तरफ जा रहे हैं, मतलब बच्चा ऐसे आ रहा है, ठीक है, और इसलिए उसके कान के नीचे यह खंदे नहीं है, तो पीचे की तरफ तह यह गलत है, यह वाला, ठीक है, यह पॉजिशन बच्चे का गलत है, उसकी छाती बिलकुल मा की तरफ गुमनी चाहिए, दूसरा उसका जो सिर है वो थोड़ा ऐसा पीछे की तरफ है, लेकिन सिर ये पीछे की तरफ होना ही, ये पीछे की तरफ होना ही, लेकिन उसके साथ पूरा जो बदन है, पूरा उसका सिर है, पूरा जो कंदा है, everything should be in the same line, तो ये मैं आ प्जाओ दिखाते होँ, और देखिए, यहाँ पे थोड़े खड़े पड़े, आपने यी वाले खड़े, उसका मतलब ये है, अभी भी जो अच्छी तरह, वो नीचे का कालाभाग, नीचे का काला भाग नहीं गया है, उपर का काला भाग गया वो बताया था कि जब बच्चे का बच्चे के मुह में जब उपर का काला भाग जाता है तो उसके वो मुह में कड़े पड़ेंगे तो इसको मैं क्या करूंगी कि बच्चे को थोड़ा सीधा करके उसको थोड़ा नीचे की और कीचूंगी तो उसको थोड़ा नीचे की और ऐस सब घुमा हुआ है तो उसको मैं निकालूंगे नहीं बच्चे को क्योंकि मुह बढ़ा है उसको सिर्फ उसका पैर से उसको किचूंगी और उसका जो शरीर है थोड़ा ऐसा टर्न करके मा की तरफ उसको लाओंगी ठीक है अभी देखिए यह क्या है कि इसमें देखिए कि बच्चे के दोनों होट दिख रहे आपको देख रहें दोनों भुट दिख रहें कि ओप ऐसेका काला बाग दिखें किया देको एफे कि अभी बच्चा अच्छी तरह वो खुपा हुआ है तो अगर आप ऐसे दो होट देख रहे हैं उसका मतलब आपको ध्यान में रखना है कि वो बच्ची की मतलब जो लाचिंग है वो ठीक नहीं है तो आपको एक बार लाच चेक कर लिया तो मा को बोलो कि अंदर की तरह बच् हुआ उपर काला बाग- बाहर है बहुत अच्छा है कि आपको क्या करना मा को बोलो कि अंदर की तरफ घीचे करें अगर अंदर की तरफ नहीं घीचा तो बच्चे को दूट जितना मिलना चेह एँतना वह दूट मिलेगा नहीं ठीक है ठीक है अभी देखें, यह क्या है वो बीच में आ रही है, देखी आपने, ठीक है, तो ये ठीक तरह से पकड़ा होने, यू शेप है, लेकिन, और दूस्तर देखा, आपने क्या था, वो जो उसका जो पूरा बदन था, वो बहार की तरफ था, ठीक है, जैसे हैल के वरकर ने, जैसे वो मुडाया, ठीक है, पूर इसे पकड़ना है, सिर्फ उंगली जो है, ये पूरी, उन्होंने ऐसे पकड़ा हुआ है, इसलिए बीच में आ रहा है, ठीक है, आपको ऐसे नहीं पकड़ना है, आपको सिर्फ उंगली की जो टिप होती है, ये वाली, ठीक है, जबी कोई गंदा कपड़ा पकड़ते है, से उंगली से तो आपको वैसे चाती को पकड़नी तो उससे क्या होगा कि यह उंगली पीच में आएगी ठीक है तो यह मैं आपको वापस में दिखाने वाली हो दूसरा एक प्रॉब्लम है इसमें कि यह जो बच्चा है उसका नाग देखिए यह जो उसकी जो गर्दन है अंनों होट दिख रहे है शिए ठीक है और नाग बहुत निपल के वह बजु वह तरफे मतला वह गलत है थीक है तो इसको मैं क्या करूंगी धोड़ा सा उसको नीचे की और शेऊंगी पेर ठोड़ा किचूंगी ठीक है तो थोड़ा नीचे आ जाएग बच्चा और उसको उ लेकिन अभी भी उसकी जो गरदन है वो नीचे की तरफ जुकी हुए है नीचे की तरफ जुकी हुए है वे आपको ध्यान में रखना है ठीक है वेरी गुट अभी देखे यह क्या है देखें बच्चे की गर्दम अच्छी तरह उपर की तरफ है क्रॉस के डिल होल में रखा हुआ है यहां पर अभी लाचिंग चेक हो रही है देखें लाचिंग के लिए वो कहां पर डॉक्ट चेक करी है यह जो नीचे के होट है बिल्कुल अरिला की बॉर्डर पर है उपर के होट है वो बिल्कुल निपल के उपर ही है थोड़े पूरा जो उपर का अरिला है बहार है ठीक है बिल्कुल परफेक्ट है खड़े भी बिल्कुल नहीं पड़ रहे है ठीक है तो जैसे वो बच्चे ने लाच कर दिया आपको मां को सिखा एक अंदर कूपाएज इतना अंदर कूपेगा उतना वो दूद जफित सकेगा तो यह है आपको होट है मिला आपके जो गाले बच्चे के बिलकुल फुल होए ठीक है अच्छी तरह ब्यूटिफुल पोजिशनिंग है ठीक है और यहां पर चेक करिए जो भी है और चेक करिए देखिए नीचे के होट यहां पर वाटर पर देखा आपने ठीक है तो पूरा जो नीचे का काला त्टिकर बचवच्चे के मुईं गया हुआ है तिक यह का लट देकर है कि यलक दिखे कर तो क्या क्या देखना बच्चे का मुझ बहुत अच्छा बड़ी तरह घुलावा है ओली देंगे इसके बच्चे के होट थोड़े दिख रहे हैं बच्चे के होट डिखने नहीं चाहिए तो ये पोजिशन में मा को बोलूँगी कि बच्चे को और थोड़ा अंदर ले उसके होट बिलकुल दिखने को अंदर को उपना चाहिए ये होट डिकने नहीं चाहिए बल्कुल दिखने नहीं चाहिए ब acuerdo बच्चे आभी भी ही थोड़ा दूर है टीक है यह भी देखते है तेके मूह कितना बड़ा हुआ है बहुत अच्छी तरह बड़ा हुआ कुला है डॉक्र ने देखा एक प्राइलिम है इसमें कि जो उपर का जो ऐरिला है वो बहुत उसके मुझे गया हुआ हुआ है ठीक है यह उपर का एरुला है सिर्फ उसके निपल के उपर ही होना चाहिए इतना पूरा एरुला मुह में जाने की ज़रूत नहीं है क्योंकि वह एरुला से वह बच्चा दूद नहीं किट सकेगा ठीक है जैसे हम लोग खाना काते है निवाला लेते तो नीचे के होटे तरफ लगते हैं उपर के होट की तरफ नहीं ठीक है जितना वह नीचे के होट के तरफ होगा उतना बच्चा वह दूद अच्छी तरह पी सकेगा ठीक है ठीक है यह देखे अभी इसमें भी यही प्रॉब्लम है कि देखे उपर का जो एरुला है बहुत उसके मुह में गया हुआ ह जबी उपर का अरो बच्चा बहुत दूर भी देहां उसके गोट भी दिखाई देते हैं उसके पूर को ज्यादा दूर्द मिलेगा क्योंकि उसका जो उपर का होट है वो सिर्फ निपल के उपर होना चाहिए और जो नीचे का होट है बिल्कुल यहां पर एरोला के बाहर क्योंकि एरोला चोटा है ठीक है तो यह गलत है ठीक है तो आपको वापस उसको डिलाच करके उसको वापस लाच उसको कराना पड़ेगा देखे नCamat देह एंगे मुवर्लियों बना Kollegin पसको का ठाश्या गार एक मरमार करदा मतलब रिजो प्रॉबूम ठीक है ठीक है भी देखते हैं यह क्या है यह ब्रेस्ट क्रॉल है तो यह उपर से बच्छा रहा है ठीक है मुह कितना बड़ा देखो आपने कितना ब्यूटिफुल मुह है ब्यूटिफुल है लेकिन क्या हो रहा है कि उपर का बहुत उसके मुह में गया इतना बड़ा मुह उ अपर की तरफ नहीं रखते आप नीचे की तरफ करते यह जितना वो नीचे की होड के तरफ उसका अपस्तन उतना वो बच्चा भाद प्रेशर करके उतूर्ट कालेगा ठीक है तो यह दिखुत कर देते जोंगोर दिक रहें मालब सउए नहीं है वह दोनों वह दिखने नहीं बच्चा और भी अंदर की तरफ होना चाहिए, ठीक है, उसकी चिन भी दिख रही है, ठीक है, तो ये भी इतना सही नहीं है, गर्दन भी थोड़ा नीचे की और है, नीचे की तरफ जुखनी चाहिए, बच्चा थोड़ा भार की तरफ जुखनी चाहिए, ठीक है, तो ये नीचा माने तो वो होट है जो दिखेंगे नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इसलिए बच्चे को थोड़े खड़े पड़ रहे है, ठीक है, तो ये बच्चे को भी आप मैं थोड़ा सा इदर ये तरफ खीचूंगी, अगर बच्चे को ये तरफ खीचा, तो बच्चे को सही तरह से दूद मिलेगा, ठीक है, ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ, कि अगर बच्चा, अगर सपोस्ट उपर का एरला उसकी मुमें गया है, तो आपको क्या करना है, बच्चे को थोड़ा नीचे की और खीचना है, जहाँ पे उसके पैर है, ठीक है, वहाँ पे पैर की तरफ उसको कीचना है, और फिर उसको वापस चाती पे लाना है, ठीक है, और जबी चाती पे लाएंगे, तो सिर ऐसा बाहर होना चाहिए, पर ध्यान रहे कि बच्चे को नीचे की और, नीचे की तरफ मत तो इसको भी थोड़ा नीचे की और खीचुंगी में और बच्चा ऐसे नीचे सा रहा है उसको थोड़ा रोटेट करके बिल्कुल उसका जो सिर है एक्दम स्थन के सामने होना चाहिए यह स्थन के नीचे है बच्चा देखा आपने ठीक है और यह दोनों वोट दिख रहे है कि इतना सारा बार है मतलब बच्चे को पूरा उसको ऐसा रोटेट करो ठीक है और फिर उसको थोड़ा नीचे की तरफ कीचो और उसको यहां पे लाओ ठीक है तो यह गलती है देखिए अभी कैसे ला रहा है ठीक है यह क्रॉस्केडल होल्ड है ठीक है बच्चे का मुँ देखिए कितना बड़ा है तब ही उसके मुँ में डाल रहे है ठीक है अगर बच्चे को मुँ में ठीक तरह से नहीं गया तो बच्चा लेगा नहीं ठीक है तो यह जो उपर के होड को लगा के वो बच्चा बच्ची को लाच करा रहे रहे इसमें यह प्रब्लम है कि बच्चा ऐसा नीचे सा रहा है आपको बच्ची को ध्यान में रहे कि आप उसको बच्ची को डिरेक्ली स्तन के सामने लाइए ठीक है ठीक है लाचिं अच्छी है लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि बच्चे का मुँ है वो मा के मुँ पे देख रहा है वो I prefer कि बच्चे को आप थोड़ा rotate करिये ठीक है तो उसका जो नाक है वो तीन बजे आना चाहिए और उसका जो नीचे के होट है वो नौ बजे के पूजिशन में आनी चाहिए ठीक है तो वो पूजिशन में आपको लानी है मतलब ऐसे लाओ कि उसका जो उपर के होट या नाक है वो तीन बजे आए और उसके जो नीचे के होट है वो 9 बजे बिल्कुल क्योंकि वहाँ पर आपके उंगली होंगी ठीक है तो वह आपको ध्यान में रखना है कि अब यह देख़ें कि अब यहां पर क्या घलती हो रही है ठीक है कि खड़े बच्चे की position देख पहले बार बोडीय संपर शुल को माने के में दीन्व अवज और को सब्सक्रण कर गाया है कि उपर काला भाग जादा गया है नीचे का काला भाग बाहर है देखा आपने इसलिए बच्चा फटा फट टूद पर रहा है क्योंकि दूद आई जाई नहीं रहा है ठीक है तो यह आपको ध्यान में रहे कि ऐसी गलती ना होए ठीक है और यह क्रेडल होल्ड में यह प्रॉब्लम होता है क के राइट इतना दूर नहीं होता बच्चा और यह जो खड़े होते वह भी मतलब दिखाई नहीं देते अगर अच्छी तारह लाच होता ठीक है ओके यह देखें दूसरा प्रॉब्लम यह देखें बहुत हाइपर एक्स्टेंशन है इतना भी सिर पीछे लाने की ज़रूत नहीं है ठीक है यहां पर भी देखें उपर का एरला मुह में गया हुआ है नीचे का एरला बहार है ठीक है और बच्चा बहुत अइसा थकान जैसा लगता है रहे कि इसमें अच्छी तर पूरा वो में ट्रांसफर नहीं होगा यह बच्चे में बिल्कुल नहीं होगा यह बच्चा उपर बी लाच ई लगरा है देखा अपने नीचे यह पूरिया चका है यह दिखेंच धिक में अपने देख श業 रही हे लीग है नीचे के जोएगा ऐ बस्धुत 1 . की बहुत बहुत आवज़ lassak है ठ है high के धी भेख़ी अभी बच्चिका पूरा सिर वह ऐसेगुमा हुआ है उसका जो पूरा जो बॉड़ी है वो उपर की तरफ है और सिर भी सिर में प्रेस की तरफ है निपली है औक पूरा सिर्फ निपली मुह में गया हुआ है नीचे के और में और में के अरी शोन में बादें और नीचे के पार ऐए लगाना हटा था गए ओर दुर्vine के पूरे भी साथ और ं Tell a technical. छो एक और मनेखंस की तरफ इसा नहीं ऌना रही जो तुर्ण यह यह एक फ़र वर का टार कि ओर यह भार की तरफ बोडी नहीं होना चाहिए ठीक है? दीखे पुरा निपल लाचे और नीछे का जो गाला वाग वह पुरा भार है ठीक है? और पूरा होट भियर है? और अपकी जो चिंट है वह भी देख रही है ठीक है निपल लाचे पूरा निपल लाचे एसलिए टाफर टूथ पीराए देरी बच्चा निंगल थामे नहीं है ठीक है पूरा बड़ी सपोर्ट भी नहीं है और यह कर दन्य कैसी है नीचे की तरफ गुमी हुई है तो दूसरा यह बच्चा माने टीक तरह से पकड़ा अब यह देखते हैं यह पूरा अपर का एरोला मुह में गया हुआ है यह पूरा जो उपर का एरोला गया हुआ है वहां से उसको दूद नहीं आएगा वहां से वह दबाई नहीं सकेगा ठीक है जैसे हम लोग ऐसे लड़्डू उपर रखते तो खानी सकते वह इसी तरह अब यह देखते हैं देखे यह पूरा क्रेडल होल है बच्चा क्रेडल होल में ला रहा है ठीक है देखे क्या प्रब्म हा रहे है और मा भी जो पकड रही हो ठीक तरह से पकड नहीं रही है ठीक है मा की जो ये जो उंगली है वो बिलकुल पैरलल होनी चाहिए उपर के होट और नीचे के होट से पैरलल होनी चाहिए सिर्फ निपल मुह में डाल रहे है वो लोग ठीक है निपल डाली तो देखें कितना उसको उसके खड़े भी पढ़ रहे है मुह भी कितना चोटा है 120 डिग्री बिलकुल नहीं है सिफ मेभी इनो 45 डिग्री है उपर के लो बहार है नीचे के लो बहार है यह निपल फीडिंग है यह बच्छा उसका वज़न नहीं भड़ेगा ठीक है उसकी जो जो गर्दन है वो भी नीचे की तरफ जुकी हुई है अब ही आपको ऐसे दूर नहीं पलाना है ठीक है और जो पकड़ा हुए इस तन वो भी त्हीक तरह से पकड़ा हूआ नहीं है ठीक है गलत है यह क्या लगारा है आपको पैसे हैं कि गलत है बच्चा कितना दूर है देख ही लेगा दें और दूसरा क्या है, नीचे का पूरा लो बाहर है, देख ही अपने, उपर का जो और हला वो मूह मे मेस होट कपे ऐसे क्लेफ होती है वेकल अगर क्लेफ पलिट है है यहां पर कटे हुए तो कैसी दूद प्लाना है इसको बोलते है सैडल होल ठीक है जैसे गोडे पर हम लोग पैटते हैं आप गोडे की तरह बिठाना है ठीक है और फिर इसको अ मा को वो बच्चा सीधा आ रहा है तो मा को सी शेप में पकड़ना है उसको और जहां पर खड़ा है तो जो खड़ा है वो भर जाएगा अगर बहर गया एक बार मा की चाती से तो बच्चा वो खीच सकेगा तीक है लेकिन देखिए कितना ब्यूटिफुल उसका पॉजिशन है उसके और यह जो उसके उपर के जो होटे उसके सामने मा की एक उंगली है और नीचे के होटे मा पे दूसरी उंगली है तो एकदम पैरलल है एकदम समान है तो वैसे ही कौन से भी पोजिशन में आए आपको आपकी उंगली और उसके होट समान रेखा में होने चाहिए तो यह ध्य करना है मैं आपको बारवेर सेशन में ये भी सिखाऊंगी कि कौन सा फॉर्म आप भरेंगी तो उसमें सारे मैंने रिक्षिन लिखे हो है तो आपको ऐसे कुछ याद रखने की जरूती है याद रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा अच्छली लेकिन अगर याद नहीं भी वो भी आप भर सकते हैं ठीक है तो वो भी मैं उसका भी एक सेशन लोगी ठीक है तो धन्यवाद और अगले सेशन मिलेंगे झाले सेशन मिलेंगे